एक लाख तिरसठ हज़ार, one lakh sixty three thousand nine hundred thirty nine rupees. Guys यहाँ पर जो हमारा बिल आता है वो अजमेर विद्युत वितरण के हिसाब से ही आता है और यहाँ पर हम आपको यूनिट वगैरह दिखाने वाले हैं। सो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं बिजली बिल का ये बैक साइड है और यहाँ पर लिखा हुआ है बिजली की बचत ही बिजली का उत्पादन है, यानी कि आप जितनी बिजली बचाएंगे उतनी ही ज़्यादा बिजली बचेगी। यानी कि आप एक साल तक अगर हंड्रेड परसेंट बिजली यूज़ ले रहे हैं तो आपको एक साल ही बिजली प्रोवाइड होगी। अगर आप एक साल तक फिफ्टी परसेंट यूज़ ले रहे हैं तो आपको दो साल बिजली प्रोवाइड होगी। तो यहाँ पर इस वजह से ये डिस्क्लेमर है कि बिजली की बचत ही बिजली का उत्पादन है, मतलब बिजली बहुत ज़्यादा बचती है अगर इस तरह का आप फॉलो करते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये आपको दिखाई दे रहे हैं यूनिट्स और यहाँ पर पैसा यहाँ पर दिखाई दे रहा है कितने रुपए के कितने हिसाब से, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आप अगर प्रति महीने के हिसाब से 50 यूनिट प्रति माह, यानी कि 50 यूनिट अगर आप एक महीने में खर्च कर रहे हैं तो तीन पॉइंट आठ रुपये के हिसाब से आपको बिल आएगा, यानी कि एक यूनिट आप तीन पॉइंट आठ रुपये के हिसाब से देंगे, ठीक है। और 50 से लेके एक सौ पचास यानी कि 50 से 150, एक सौ पचास यानी कि डेढ़ सौ यूनिट अगर आप एक महीने तक यूज़ लेते हैं तो आपको सिक्स पॉइंट वन यूनिट के हिसाब से, यानी कि आपने 50 या 60, 70, 80, 90 इस तरह से भी अगर आपने यूज़ लिया है तो आपको जो बिल आएगा वो सिक्स पॉइंट वन यूनिट के हिसाब से ही, सिक्स पॉइंट वन रुपीज़ के हिसाब से ही आएगा। ये रुपीज़ है, ये छः पॉइंट एक रुपये है और ये छः पॉइंट चार रुपये, छः पॉइंट सात, ये सात पॉइंट एक रुपये है। यहाँ पर छः पॉइंट एक रुपये के हिसाब से आपको <clears throat> बिजली का बिल आएगा, यानी कि प्रति यूनिट के हिसाब से। और अगर आप डेढ़ सौ से लेकर तीन सौ यूनिट्स अगर आप प्रति महीने के हिसाब से चला रहे हैं तो छः पॉइंट चार यूनिट, छः पॉइंट चार रुपीस, सिक्स पॉइंट फोर रुपीज़ के हिसाब से आपको बिल आएगा, एक यूनिट का आपको देना पड़ेगा। और यहाँ पर तीन सौ से लेकर पाँच सौ यूनिट की अगर आप बात कर लें तो यहाँ पर छः से सात, छः पॉइंट सात रुपये के हिसाब से आपको यहाँ पर बिल आएगा, यानी कि एक यूनिट का आपको छः पॉइंट सात रुपये देने होंगे। और पाँच सौ यूनिट प्रति माह से ज़्यादा, यानी कि पाँच सौ से ज़्यादा अगर आप यूज़ ले रहे हैं, पाँच सौ से ज़्यादा अगर आप यहाँ पर बिजली की खपत कर रहे हैं तो सात पॉइंट एक रुपये, यानी कि सात पॉइंट एक रुपये से लेके आठ रुपये तक आपका बिजली का बिल जा सकता है अगर आप बहुत ज़्यादा यूज़ ले रहे हैं। ये सब होता है मीटर के किलो वाट के हिसाब से, आप कितने किलो वाट का मीटर यहाँ पर लगा रखे हैं। तो यहाँ पर ये बिल की स्टेटमेंट है। यहाँ पर आपको आप अपने यूनिट के हिसाब से पूरा यहाँ पर कैलकुलेशन निकाल सकते हैं। सात रुपये से, छः रुपये से, छः रुपये से, छः रुपये से, तीन रुपये से। क्या आपने पहले ये देख लेना है कि आपने कितना यूनिट कंज्यूम किया है। आपने पाँच सौ से ज़्यादा किया है तो आपको सात पॉइंट एक से ही यहाँ पर निकालना होगा, ठीक है। ये घरेलू है और ये अघरेलू, ये अघरेलू, ये रोड लाइट। अगर हम बात कर लें यहाँ पर अप्लाइंसेस की तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ट्यूब लाइट, यहाँ पर अगर आप ट्यूब लाइट लगा रखे हैं तो यहाँ पर चालीस वोल्ट की एक ट्यूब लाइट होती है।
और अगर आपने पाँच ट्यूबलाइट एक घर के अंदर लगा रखा है और छः घंटा अगर आप रोज़ाना यूज़ लेते हैं प्रतिदिन के हिसाब से तो यहाँ पर थर्टी सिक्स यूनिट आपको यहाँ पर निकल के आएँगे। थर्टी सिक्स यूनिट आप बिजली का खपत करेंगे एक महीने के अंदर, ठीक है। यहाँ पर प्रति माह यहाँ पर लिखा हुआ है प्रति माह, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप ट्यूब अगर यहाँ पर बल्ब की बात कर लें तो 60 वोट का बल्ब होता है। ये पुराने ज़माने की पूरी टेक्निक यहाँ पर दिखाई गई है। आजकल के मॉडल में तो बल्ब एलईडी लाइट्स ही आते हैं, बल्ब तो सब ख़त्म हो चुके हैं। फिर भी यहाँ पर बताया गया है कि यहाँ पर अगर आप बल्ब यूज़ ले रहे हैं साठ वोट का तो यहाँ पर तीन बल्ब आप चला रहे हैं, तीन बल्ब आप चला रहे हैं रोज़ाना, लेकिन वो आठ घंटे चला रहे हैं आप डेली, तो यहाँ पर 43 यूनिट आप एक दिन एक महीने के अंदर 43 यूनिट आप देख सकते हैं यहाँ पर। और अगर आपके घर में पंखा है 60 वोट के और वो भी पाँच पंखे हैं, ठीक है, पाँच पंखे हैं और आठ घंटे आप रोज़ाना यूज़ लेते हैं तो 72 वॉट, ठीक है, 72 यूनिट आप यहाँ पर कंज्यूम कर रहे हैं, 72 यूनिट यहाँ पर आप कंज्यूमेशन कर रहे हैं इस हिसाब से, 60 वोट के हिसाब से। अगर आजकल के पंखे 60 से कम भी आ रहे हैं और 70 वोट पैंसठ वोट के भी आ रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर रेफ्रिजरेटर की बात कर लें, एक सौ पैंसठ लीटर के रेफ्रिजरेटर फ्रीज़र जो होता है यहाँ पर 225 वोट बताया गया है और एक फ्रीज़र है और यहाँ पर 6 घंटे अगर आप यूज़ ले रहे हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं कि 40 यूनिट आप एक महीने के हिसाब से खर्च कर रहे हैं। बेसिकली दो सौ एक सौ पैंसठ लीटर का जो फ्रीज़र है वो ढाई सौ वाट आजकल लेता ही नहीं है, 225 वाट लेता ही नहीं है, 100 वाट 120 30 वाट ही ले रहा है। तो ये कैलकुलेशन अगर आप देखना चाहते हैं तो दो फ्रिज की आप कैलकुलेशन निकाल सकते हैं, क्योंकि ये 225 वाट है, आजकल के फ्रिज कम वाट के आ रहे हैं, तो यहाँ पर दो फ्रिज यहाँ पर लिखाया जाता है। तो ठीक है, यहाँ पर वो दो फ्रिज का है, ये आपको यूनिट्स देखने को मिलेंगे 40 यूनिट, ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं। और अब हम प्रेस यानी कि वो जो आयरन होता है, इस्त्री होती है, उस हिसाब से अगर हम देखें तो 1500 वोट की होती है और एक स्त्री है और यहाँ पर आप एक घंटे तक प्रेस चलाते हैं तो यहाँ पर 45 यूनिट वन मंथ के हिसाब से आपको 45 यूनिट देखने को मिलेंगे। कूलर की अगर हम बात कर लें तो 180 वोट का कूलर होता है, हालांकि 180 वोट का ही होता है बड़ा वाला कूलर, ठीक है। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि संख्या दो कूलर आपके घर में लगाए गए हैं और 10 घंटे आप प्रतिदिन 10 घंटे आप रोज़ाना चलाते हैं तो 108 यूनिट आप यहाँ पर खपत कर रहे हैं, ठीक है। 108 यूनिट यहाँ पर एक महीने के हैं दोस्तों, यहाँ पर दो महीने का बिल आता है तो यानी कि दो सौ बारह आठ आठ सोलह दो सौ सोलह, ठीक है, यूनिट आप कंज्यूम कर रहे हैं, दो महीने का बिल आता है। एक महीने के हिसाब से यहाँ पर पूरा कैलकुलेशन यहाँ पर देख सकते हैं यूनिट प्रति माह, ठीक।
अब यहाँ पर की बात कर लें टेलीविज़न की, तो टेलीविज़न यहाँ पर देख सकते हैं कि 80 वोट का होता है और एक टेलीविज़न है तो छः घंटे चला तो छः घंटे चला तो यहाँ पर चौदह यूनिट आपको देखने को मिलेंगे महीने के हिसाब से। तो यहाँ पर एक पानी की मोटर होगी घर के अंदर आपके ज़ीरो पॉइंट फाइव एच पी यानी कि आधा हॉर्स पावर की मोटर है और यहाँ पर एक मोटर लगाई गई घर के अंदर, पूरे घर में एक मोटर है और एक घंटा आप रोज़ाना चला रहे हैं, एक घंटा चला रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बारह यूनिट आपको महीने के हिसाब से आएंगे। अब अब बात कर ली जाए तो एयर कंडीशनर की, तो ढाई हज़ार वोट यानी two thousand fifty five hundred, ठीक है, टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड यहाँ पर वोट चल रहे हैं और एक एसी है एक रूम के अंदर और छः घंटे अगर रोज़ चला रहे हैं तो चार सौ पचास यूनिट आपके खपत होगा, ठीक है। और आजकल की एसियाँ तो दो हज़ार वोट से भी कम आ रही है, सत्रह सौ से अट्ठारह सौ उन्नीस सौ वोट के आसपास ही आ रही है। यहाँ पर पच्चीस सौ वोट बताया जा रहा है आजकल के एसियों की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो ये यूनिट आएंगे आपके। और गीज़र की बात कर लें, ये हैवी लोड है, ये गीज़र की बात कर लें तो पंद्रह सौ वाट है, एक गीज़र है, दो घंटे चलाते हैं तो नब्बे यूनिट आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अगर आप यहाँ पर देख सकते हैं कि अगर आप चालीस वोट की लाइट प्रतिमाह छत्तीस यूनिट तक और साठ वोट का बल्ब आप फोर्टी थ्री यूनिट तक, अगर आप यहाँ पर ये फोर्टी थ्री यूनिट यानी कि साठ वोट का बल्ब आप चला रहे हैं रोज़ाना, तो आपको बिल आएगा लगभग तीन पॉइंट आठ रुपये के हिसाब से, यानी कि पचास यूनिट के दर पर आप देख सकते हैं कि तीन पॉइंट आठ रुपये के हिसाब से आपको बिल आएगा, यानी कि एक बल्ब आपको जलाना होगा। ये अजीब सी बात है, एक बल्ब आपको जलाना होगा, वो भी आठ घंटे रोज़ाना। साठ वोट के तीन बल्ब हैं, तीन बल्ब सॉरी तीन बल्ब आठ घंटे रोज़ाना, आठ घंटे और तैंतालीस यूनिट फोर्टी थ्री यूनिट, तो आपको थ्री पॉइंट एट रुपये के हिसाब से आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। और अगर आप एक सौ आठ वाट यानी कि कूलर या कुछ भी अत्यधिक चीज़ें, यानी कि दो कूलर दस घंटे रोज़ चला रहे हो, एक सौ आठ यूनिट आपके प्रति माह के हिसाब से आ रहे हैं, तो यहाँ से पचास से लेके एक सौ पचास यूनिट का यहाँ पर बताया गया है छः पॉइंट एक रुपये देने होंगे, यानी कि सिक्स पॉइंट वन रुपीज़ आपको यहाँ एक कूलर के ही देने होंगे, ठीक है। और यहाँ पर आप अगर एयर कंडीशनर की बात कर ली जाए तो चार सौ पचास यूनिट लगभग आपको पाँच सौ यूनिट के आसपास यहाँ पर बताया जा रहा है। तो बेसिकली यहाँ पर देख सकते हैं तीन सौ से लेके पाँच सौ यूनिट अगर आप एक एसी चला रहे हैं और आपकी एसी पाँच सौ यूनिट निकाल रही है तो six point seven unit six point seven rupees के हिसाब से आपको यहाँ पर बिल पे करना होगा। और बहुत सारी अगर एसियाँ हैं, दो तीन एसियाँ हैं, तो फिर आप सात रुपये, साढ़े सात रुपये, आठ रुपये इस हिसाब से आपको देना होगा। तो यहाँ पर ये कंप्लीट डिटेल यहाँ पर दी गई है आपके घर में। और मैं उम्मीद करता हूँ कि आप अपने घर के अंदर सिर्फ एलईडी बल्ब्स वगैरह ही लगाएं। और मैं आपको बिल दिखा देता हूँ पहले यहाँ पर कितना बिल आया हुआ है, तो देख सकते हैं एक लाख तिरसठ हज़ार, one lakh sixty three thousand nine hundred thirty nine rupees यहाँ पर बिजली का बिल आया हुआ है। अब ये किसका है, क्या है, ये हम यहाँ पर पब्लिश नहीं कर सकते। तो तो गाइस ये था बिजली का बिल। अब आप सोच रहे होंगे कि बहुत ज़्यादा महंगा है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ हमारे राजस्थान में बिजली का जो बिल है बहुत ज़्यादा महंगा है। ऐसा नहीं है दिल्ली है या बॉम्बे है, ऐसा नहीं है, यहाँ पर बहुत ज़्यादा महंगा है। और जितना ज़्यादा महंगा है लोग उतनी ज़्यादा चोरियाँ करते हैं बिजली की। तो प्लीज़ चोरियाँ तो कीजिए मत, लेकिन हाँ ये जो महंगाई है ये थोड़ी कम हो जाए तो और ज़्यादा बेस्ट हो जाता है। क्योंकि एक एसी के अंदर आपने देखा कितना बिल आ रहा है, और आपने अगर जोड़ के भी देखा है, आप मल्टीप्लाई वगैरह अगर करके देखेंगे तो किसी के घर में एक एसी होती नहीं है, दो से तीन तो एसियाँ होती है। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी यहाँ पर बिजली खपत हो रही है, कितने पैसे देने पड़ते हैं। और मैंने आपको बिजली का बिल का जो यूनिट्स हैं मैंने आपको दिखा दिए हैं, और आपको मैंने पैसा भी दिखा दिया है कि कितने रुपए का ये बिल आया हुआ है। <laughs> ठीक है दोस्तों, चलिए बाय बाय, मैं चलता हूँ।